जय सियाराम दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल Laddu Gopal ke Bhakt में। आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी ऐसे छह कारण कि यदि वो किसी के भी घर में हैं तो ऐसे में maa Lakshmi उस घर का त्याग कर देती हैं और फिर पुनः लौट कर नहीं आती हैं। maa Lakshmi और कोई नहीं बल्कि सुख, समृद्धि, धन, वैभव आदि की देवी हैं। किंतु अगर maa Lakshmi किसी के घर का त्याग कर दें या किसी व्यक्ति का त्याग कर दें तो ऐसे में उस व्यक्ति या उस घर में केवल दुख और दरिद्रता का वास हो जाता है। तो चलिए जानते हैं कि वो कौन से छह कारण हैं जिनसे maa Lakshmi रुष्ट हो जाती हैं। पहला कारण, जिन घरों में स्त्रियों, बच्चों व वृद्ध जनों का आदर नहीं होता, maa Lakshmi उस घर का परित्याग कर देती हैं। दूसरा कारण, जो पति पत्नी आपस में सदैव लड़ते रहते हैं या फिर जिनके घर में कलह का वातावरण बना रहता है या फिर जो पत्नियां औरों के समक्ष अपने पति की निंदा करती हैं, अपने घर से ज़्यादा दूसरों के घरों में जाने में अधिक रुचि रखती हैं, maa Lakshmi उस घर का सदा सदा के लिए त्याग कर देती हैं। तीसरा कारण, जो लोग अपने घर को स्वच्छ नहीं रखते, मैले कपड़े पहनते हैं, दांतों को स्वच्छ नहीं रखते हैं, घर के मंदिर में स्वच्छता का पालन नहीं करते हैं, maa Lakshmi उस घर का त्याग कर देती हैं। चौथा कारण, जिस घर में केवल माता लक्ष्मी के नाम का जाप होता है, उनका पूजन होता है, लेकिन जो लोग भगवान श्री हरि विष्णु जी का पूजन नहीं करते, maa Lakshmi ऐसे घर में प्रवेश भी नहीं करती हैं। पांचवा कारण, जिस घर में रसोई घर के नियमों का पालन नहीं होता, जूठे बर्तन देर देर तक पड़े रहते हैं, रात भर तक जूठे बर्तन पड़े रहते हैं, maa Lakshmi उस घर में कभी भी प्रवेश नहीं करती और अगर प्रवेश की हुई हैं पहले से तो त्याग कर देती हैं ऐसे परिवार का। छठा कारण, जिस घर के लोग सुबह देर तक सोते रहते हैं, सूर्योदय के बाद तक भी सोते हैं और संध्या के समय भी आलस करते हैं, सोते रहते हैं, दिया बाती नहीं करते, तो ऐसे में maa Lakshmi उस घर का त्याग कर कर चली जाती हैं। तो इसीलिए हमें चाहिए कि जीवन में सदैव अनुशासन बना रहे, स्वच्छता का पालन हो और भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी का संग संग पूजन हो, क्योंकि maa Lakshmi अपना पूजन अकेले स्वीकार नहीं करती हैं, उनके साथ साथ विष्णु भगवान का पूजन करना भी अनिवार्य है। तो अगर आपको मेरी ये जानकारी अच्छी लगी हो और अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मैं इसी तरह की जानकारियाँ, रोचक वीडियोस आप तक लाती रहूँ। तो अभी के लिए जय माता दी, जय श्री राम।